नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कुशवाहा आपका स्वागत करता हूं proguide CS चैनल में। तो हम लोग देख रहे हैं microsoft office Word 2007। तो जो हमारा पिछला वीडियो लेक्चर था उसके अंदर हम लोगों ने देखा था कि कोई भी जो ऑफिस 2007 है ये हमें ओपन कैसे करना है, कोई भी जो फाइल है उसको कैसे बनाना है, कुछ टाइप कैसे करना है, फाइल को सेव कैसे करना है। और हम लोगों ने जो एक फाइल बनाया था यहाँ पे शिवम नाम से मैंने एक फाइल बनाई थी, तो हम लोग इसी को देखने वाले हैं। और मैंने बोला था आपको कुछ टाइप करना है, कुछ लिखना है, और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट करके या हमारे WhatsApp Telegram नंबर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं, मतलब WhatsApp में मैसेज कर सकते हैं कि आपको जो भी प्रॉब्लम आई हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगर प्रॉब्लम आई हो पहले वीडियो में तो आप ज़रूर पूछिएगा, हम लोग उसका जवाब देंगे। और आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले ओपन करने की दो मेथड है, आप जो फाइल बनाए उस पर डबल क्लिक करेंगे तो भी ओपन हो जाएगी, या फिर आप यहाँ पे जो हमारा ऑफिस बटन है इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमने देखिए जो भी फाइल बनाई है अभी तक सारी बनी हुई है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो भी ये ओपन हो जाएगी। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने कुछ लिखा है, उम्मीद है आपने भी लिखा होगा, और हम लोग अब इसी में काम करने वाले हैं। तो अगर आपने नहीं लिखा है तो लिख लीजिए और मेरे साथ साथ आप भी करते जाइए ताकि आपको जो भी काम कैसे करना है, कैसे यूज करना है आपको आपको पता होना चाहिए। ठीक, तो सबसे पहले होता है यहाँ पे हमें कुछ भी यूज करने के लिए सबसे पहले सेलेक्ट करना होता है। अगर आप कुछ भी डिज़ाइन या कुछ भी Font डालना चाहते हैं, स्टाइल करना चाहते हैं, कुछ भी डालना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना होता है। सेलेक्ट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे माउस को लाना है कहीं भी आपको जहाँ सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं यहाँ से ट्राई जो लिखा है यहाँ पे, यहाँ से मैं सेलेक्ट करना चाहता हूँ। ठीक, तो यहाँ सेलेक्ट करने के लिए मैं यहाँ पे माउस लाऊंगा और माउस का जो लेफ्ट क्लिक होता है उसको दबा के रखूँगा और ऐसे से ड्रैग करूँगा। लेफ्ट क्लिक होता है जो अंगूठा होता है आपका, अंगूठे के बगल में जो उंगली होती है उसी के पास लेफ्ट वो होता है। अगर आप माउस ठीक से पकड़े हैं, और अगर आपको पता नहीं है माउस कीबोर्ड कैसे यूज करना है तो मैं एक वीडियो बनाया हूँ, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा या फिर ऊपर जो आई बटन आता है उसमें दे दूंगा, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। ठीक, आपको अगर आता है तो अच्छी बात है, नहीं आता तो आप डिस्क्रिप्शन में एक बार चेक करिएगा, वहाँ पे हमने एक लिंक दिया है उससे आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपना जो माउस है उससे जो लेफ्ट क्लिक है उसको दबा के रखना है और ड्रैग करना है इसे। माउस को खिसकाएंगे, जितना आप नीचे लाएंगे तो नीचे सेलेक्ट होगा, माउस को आप ऊपर ले जाएंगे तो ऊपर का सेलेक्ट हो जाएगा। आपको क्लिक दबा के रखना है और नीचे से ऊपर नीचे ड्रैग करना है तो ये सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट करने का दूसरा मेथड ये है कि आप शिफ्ट दबा के रखें और आपके कीपैड जो है उसमें अप डाउन और लेफ्ट राइट करके तीर बनी होंगी, चार तीर बनी होंगी और एक शिफ्ट बटन होगी। तो आपको क्या करना है, शिफ्ट बटन दबा के रखनी है और अप डाउन लेफ्ट राइट वाली बटन दबाना है। अभी मैं राइट साइड में ले जाऊंगा, देखिए राइट साइड वाला सेलेक्ट हो रहा है। अगर मैं लेफ्ट साइड ले जाऊंगा तो इधर क्या होगा, लेफ्ट साइड वाला सेलेक्ट होगा। ठीक, तो ऐसा आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ऊपर ले जाऊंगा ऊपर की लाइन, नीचे करेंगे नीचे की लाइन सेलेक्ट होगी। तो ये दूसरा मेथड हो गया कि आपको सेलेक्ट कैसे करना है। और फिर आता है तीसरा मेथड। तीसरा मेथड में हम लोग क्या करते हैं, शिफ्ट दबा लेते हैं, कंट्रोल भी दबा लेते हैं, फिर ऊपर नीचे लेफ्ट राइट हम लोग करते हैं। इससे क्या होगा कि अभी देखिए मैं शिफ्ट दबा के सेलेक्ट करता हूँ तो क्या होता है, एक एक जो वर्ड है वो सेलेक्ट हो रहा है। ठीक, अगर हम लोग शिफ्ट और कंट्रोल दोनों दबा लेंगे तो क्या होगा, पूरा पूरा सेंटेंस एक जो वर्ड है वो पूरा सेलेक्ट हो जाएगी। देखिए यहाँ पे, पैराग्राफ, इस सेंटेंस, ये पूरा सेलेक्ट होगा, ठीक। अगर हम लोग शिफ्ट दबा के रखेंगे तो एक एक जो टेक्स्ट है वो सेलेक्ट होगा, ठीक। तो ये आपको एक प्रैक्टिस करना है। चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं। तो सेलेक्ट कर लिया आपने। अब सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो पहला आता है होम के अंदर देखिए यहाँ पे क्लिपबोर्ड आता है। क्लिपबोर्ड में चार ऑप्शन है, पेस्ट, कट, कॉपी और फॉर्मेट पेंटर। तो जब आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे, देखिए अभी सेलेक्ट नहीं है तो ये कट, कॉपी, पेस्ट कुछ काम नहीं कर रहा है। तो हमें पहले क्या करना है, सेलेक्ट करना है। मैंने सेलेक्ट कर लिया, अब मैं इसको कट करूंगा। तो कट करने से क्या होगा, ये मूव होगा। तो कट दो तरीके से होता है, आप कट में क्लिक करेंगे तो भी ये कट हो जाएगा, या फिर आप कंट्रोल जो एक्स है, देखिए यहाँ पे ले जाऊंगा माउस, तो यहाँ पे कंट्रोल एक्स लिख के आ रहा है, कंट्रोल एक्स भी दबाएंगे तो भी क्या होगा, ये कट हो जाएगा। मैंने कंट्रोल एक्स दबा दिया हूँ, कंट्रोल दबा के रखा हूँ और एक्स दबा दिया हूँ, देखिए यहाँ से ये उठ चुका है। अब इसको मैं चाहता हूँ कि ये नीचे वाले पैराग्राफ में आ जाए, नीचे वाले लाइन में, तो हम लोग यहाँ पे कंट्रोल दबा के भी दबा देंगे, या फिर देखिए कंट्रोल भी जो पेस्ट का काम होता है वो कंट्रोल we का होता है, ये यहाँ पे लिख के भी आ रहा है। तो या तो हम लोग पेस्ट दबा देंगे तो भी आ जाएगा, या फिर हम कंट्रोल भी दबा देंगे तो भी आ जाएगा। तो ये हो गया आपको कट करने का और पेस्ट करने का। फिर आता है कॉपी करने का। आप जैसे यहाँ पे हमने यहाँ से उठा के लेके गया, अब हो सकता है हमें कहीं कहीं इसका डुप्लीकेट बनाना हो, यहाँ पे ये जो लिखा है इसका डुप्लीकेट चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे, कॉपी करेंगे। कॉपी के लिए कंट्रोल सी होता है, या फिर आप यहाँ से कॉपी कर सकते हैं, जो कॉपी बटन है इसको क्लिक करके आप वो कर सकते हैं, या फिर कंट्रोल सी, मैं कंट्रोल सी दबा दिया हूँ, या तो आप कॉपी दबा सकते हैं। मैंने कॉपी दबाया और यहाँ पे मैं पेस्ट करना चाहता हूँ, तो पेस्ट करने के लिए क्या होता है, ये पेस्ट बटन होती है, या फिर आप कंट्रोल भी दबा सकते हैं। Shortcut Key की जो लिंक है वो भी मैं नीचे दे दूंगा, तो आप लिंक में खोल के आप देख सकते हैं कि कितनी सारी Shortcut Key होती है, कैसे कैसे हम लोग सेलेक्ट करते हैं, कैसे मूव करते हैं। या फिर आप Instagram में Follow कर सकते हैं, Instagram में भी ऐसी Shortcut Key और बाकी चीज़ें हम पोस्ट करते रहते हैं। तो ठीक, तो आगे बढ़ते हैं। तो अगला ऑप्शन आता है यहाँ पे कट हो गया, कॉपी हो गया और पेस्ट भी हो गया, ये आपको समझ में आया होगा। फिर आता है फॉर्मेट पेंटर। तो फॉर्मेट पेंटर हम लोग कब कुछ डिजाइन अप्लाई करेंगे तब हम लोग ये फॉर्मेट पेंटर यूज कर सकते हैं। तो अभी हमने कुछ डिजाइनिंग नहीं करा है, तो चलिए हम लोग पहले डिजाइनिंग कर लेते हैं, फिर फॉर्मेट पेंटर वाला ऑप्शन देखेंगे। तो फिर आता है अगला ऑप्शन यहाँ पे Font. तो Font के लिए क्या होता है, जो हमने यहाँ पे ये टेक्स्ट लिखा है इसके अंदर हमें कुछ अगर डिजाइन डालना है, कुछ भी अगर हमें एडिट करना है उसके अंदर, तो हम लोग क्या करेंगे, ये Font वाला ऑप्शन यूज करेंगे। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला आता है, यहाँ पे ये लिखा है टाइम्स न्यू रोमन, तो इसको बोलते हैं Font, ये Font का टाइप है। यहाँ पे एक छोटी सी तीर दिख रही है, यहाँ पे जो लिखा है इसके बगल में यहाँ पे आप छोटी सी तीर देख रहे होंगे, इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये खुल जाएगा। आप खुल गया, इसके अंदर आप जैसा डिजाइन चाहें उस टाइप का आप सेलेक्ट कर सकते हैं। दिख रहा होगा आपको कैसे चेंज हो रहा है जब मैं ले जाता हूँ माउस को। आ, अभी हम ले लेते हैं कोई, ये ले लेते हैं, तो यहाँ पे हमने ये कोई डिज़ाइन ले ली है, टेक्स्ट ले लिया। अब यहाँ पे ऐसे हम लोगों ने डिज़ाइन ले लिया। फिर इसके अंदर आता है अगला ऑप्शन यहाँ पे साइज। तो टेक्स्ट यहाँ पे हमने Font का साइज था ये जो हमारा टेक्स्ट लिखा था उसका हम लोगों ने डिज़ाइन चूज़ करा। अब इसके अंदर हम लोग इसको जो साइज है वो बढ़ाना चाहते हैं, तो यहाँ पे कुछ नंबर है, आप चाहे तो नंबर डाल के भी कर सकते हैं या फिर छोटा तीर बनाए आप यहाँ से भी सेलेक्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। आ, मैं यहाँ पे अगर फोर्टीन लेता हूँ, देखिए छोटा हो चुका है। फिर अगला ऑप्शन आता है यहाँ पे Font को मैनुअली चेंज करने के लिए। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, नंबर वाइज देख के करते थे। अब यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, क्लिक कर करके। अब यहाँ पे जो बड़ा सा है उसमें हम लोग क्लिक करेंगे तो ये क्या होगा, ऐसे बड़ा होगा, और यहाँ पे जो छोटा है उसको हम लोग छोटा कर सकते हैं, ठीक। और इसकी शॉर्टकट की भी होती है, तो आप डिस्क्रिप्शन में एक बार चेक कर लीजिएगा, मैं सारी चीज़ें जो हैं लिंक के दे दूंगा, तो आप आराम से क्लिक कर करके और आ, देख सकते हैं कि शॉर्टकट की कौन कौन सी होती है, टेक्स्ट को बड़ा करने के लिए क्या होता है, छोटा करने के लिए क्या होता है। तो ठीक, आगे बढ़ते हैं। फिर आगे आता है यहाँ पे ये क्लियर फॉर्मेटिंग। क्लियर फॉर्मेटिंग क्या होती है, हमने यहाँ पे कुछ डिजाइन डाला एग्जांपल के लिए। अब हम क्या चाहते हैं, इसको नॉर्मल करना चाहते हैं, बिल्कुल जैसा पहली बार हम लोग लिखते हैं उस टाइप में आना चाहिए। तो हमने क्या करा, यहाँ पे क्लिक कर दिया। देखिए जितना भी हम लोगों ने Font चेंज करा था, Font की साइज चेंज करा था, वो सब बदल चुका है। यहाँ पे भी मैंने कुछ लिखा है, इसके अंदर भी हमने थोड़ी डिजाइनिंग डाला है, टाइम्स न्यू रोमन वाला टेक्स्ट लिया है, साइज जो है सिक्सटीन लिया है। हम चाहते हैं इसको पूरा नॉर्मल कर दें, तो नॉर्मल करने के लिए कैसा दिखना चाहिए, इस तरीके से। तो हम लोग इस पर क्लियर फॉर्मेटिंग में क्लिक कर देंगे। देखिए मैंने क्लिक करा तो क्या हुआ, यहाँ पे ये फॉर्मेट जो है चेंज हो चुका है, पूरा बिल्कुल नॉर्मल हो चुका है। आप जितना चाहें उतना सेलेक्ट कर करके क्लियर फॉर्मेटिंग कर देंगे तो पूरी डिजाइन जो है वो चेंज हो जाएगी, ठीक। अब वापस से हम लोग इसको थोड़ा डिजाइन डाल देते हैं, इसके अंदर हम लोग टेक्स्ट की स्टाइल जो है थोड़ा चेंज कर देते हैं। तो इस बार हम लोग ले लेते हैं ये, ये कुछ ज़्यादा टेढ़ा हो रहा है, ये ठीक लग रहा है, और थोड़ा सा इसका साइज हम लोग बड़ा कर देते हैं। थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा होगा क्योंकि ये थोड़ा रोमन में है। तो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आता है फिर बी, बी से क्या होता है, बोल्ड होता है। यहाँ पे क्या है, अभी देखिए कम हाईलाइटेड दिख रहा है, हमें क्या है धुंधला धुंधला टाइप में दिख रहा है। हम चाहते हैं इसको थोड़ा अच्छा हाईलाइटेड होना चाहिए कलर, ठीक। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको बोल्ड कर देंगे। देखिए अब जो है तो ये थोड़ा ज़्यादा हाईलाइटेड कलर में दिख रहा है। इसको करके देखते हैं। यहाँ पे हमने इसको सेलेक्ट करा इस पैराग्राफ को, और यहाँ पे हमने इसको बोल्ड कर दिया। देखिए तो इन दोनों में आपको फर्क दिख रहा होगा कि ये जो है तो ज़्यादा हाईलाइटेड दिख रहा है, पढ़ने में प्रॉब्लम नहीं होगी। ये थोड़ा पढ़ने में प्रॉब्लम होगी क्योंकि ये थोड़ा धुंधला टाइप में दिखेगा। तो ये हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है इटैलिक। तो इटैलिक क्या होता है, आप जैसे यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिखा है, इसको हम लोग थोड़ा बड़ा कर लेते हैं तो और अच्छे समझ में आए। इटैलिक करने के लिए क्या होगा, यहाँ पे हम लोग आई पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा, हमारा जो टेक्स्ट देखिए यहाँ पे ये थोड़ा टेढ़ा टेढ़ा है, हम लोग चाहते हैं ये भी टेढ़ा ही होना चाहिए, Font नहीं चेंज करना है हमें, हमें यही Font रखना है, बस ये जो टेक्स्ट है इस तरीके से आना चाहिए टेढ़ा टेढ़ा। तो हम लोग क्या करेंगे, आई पे क्लिक कर देंगे। देखिए तो जो सेंटेंस है वो टेढ़ा हो चुका है। तो इसमें और इसमें आपको फर्क दिख रहा होगा कि टेढ़ा है। आ, इस पर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। मैंने सेलेक्ट करा, देखिए टेढ़ा हो गया।
सीधा टेढ़ा। तो ये ऐसा आप आई से इटैलिक कर सकते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे आता है यू. यू से क्या होगा, अंडरलाइन होगा। आप देखते होंगे कहीं कहीं जैसे ये एक लाइन है, इसके अंदर हम लोग दो लाइनें खींच देते हैं ताकि हमें समझ में आए कि ये आ, कोई एक हेडिंग है या फिर हम लोगों ने कुछ ऑप्शन डाला है। तो किसी के बारे में एक्सप्लेन करते हैं, आप बुक में देखे होंगे होता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, अंडरलाइन करेंगे। अंडरलाइन करने के लिए यू पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे एक अंडरलाइन हो चुका है, लाइन खींच चुकी है नीचे टेक्स्ट के। और आप चाहते हैं कि डबल लाइन आए तो यहाँ पे देखिए यू के बगल में एक छोटा सा तीर बना है, इस पर हम लोग क्लिक करेंगे तो क्या होगा, ये डबल लाइन हो जाएगी, दिख रहा है। और भी ऑप्शन है आपके पास बहुत सारी जो डिजाइनें है लाइन की, आप वो वाला यूज कर सकते हैं। टेक्स्ट बड़ा कर देंगे तो और अच्छे समझ। देखिए यहाँ पे ये है, इसके अंदर हम लोग डबल लाइन खींच देते हैं, देखिए ऐसा हो गया। तो आप ऐसे अंडरलाइन कर सकते हैं, बोल्ड कर सकते हैं और इटैलिक भी कर सकते हैं। तो ये इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं। अंडरलाइन का कलर भी आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं गया, अंडरलाइन कलर लिखा हुआ है, इसके अंदर हम लोग चाहे तो इसका अंडरलाइन का कलर चेंज कर सकते हैं। ये रेड कलर हो गया। आप जब अच्छे से लिखते होंगे कहीं फेयर कॉपी में तो बढ़िया अच्छे से आप लाइन खींचते होंगे, वो करते होंगे, तो ये आप चाहे तो आप प्रोफेशनल फील्ड में भी यूज कर सकते हैं। तो ये हो गया। फिर अगला आता है यहाँ पे जो ए बी सी डी लिखा हुआ है, इसको कट करने के लिए है। तो यहाँ पे हम लोग इसको सेलेक्ट करेंगे और कभी कभी होता है अगर आपको जरूरत पड़ रही है कट करने की तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे तो जो हमने लिखा है उसके ऊपर एक कट की लाइन बन जाएगी। समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। फिर आता है सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट। सबस्क्रिप्ट क्या होता है, जैसे यहाँ पे देखिए एक्स के नीचे कुछ लिखा हुआ है और सुपरस्क्रिप्ट होता है एक्स के जिसे ऊपर कुछ लिखा हुआ है। तो कभी कभी होता है आप जैसे केमिस्ट्री में फार्मूला लिखते हैं और कई जगह यूज होता है तो आप यूज करते होंगे, तो क्या होता है यहाँ पे एच टू ओ होता है, सी ओ टू सबसे ज़्यादा यूज होता है, तो सी ओ और टू। तो सी ओ टू में क्या होता है, टू जो होता है वो नीचे होता है, तो नीचे होता है। अभी देखिए यहाँ पे सी ओ टू क्या हो रहा है, सामने आ रहा है, टू होना चाहिए नीचे। तो नीचे लाने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, सबस्क्रिप्ट। तो पहले क्या करना है, आपको सेलेक्ट कर लेना। मैंने ये टू को सेलेक्ट करा और यहाँ पे क्लिक कर दिया, देखिए टू क्या हो गया, नीचे आ गया। अब जो आप कभी कभी होता है जैसे यहाँ पे हम लिखेंगे अब तो क्या होगा, नीचे ही नीचे आ रहा है। क्यों आ रहा है, क्योंकि अभी जो हमने जो सबस्क्रिप्ट लगाया है वो क्या है, सेलेक्ट है अभी। तो हमें क्या करना है, इस पे देखिए यहाँ पे भी लाइट जल रही है, इसको हम लोग क्लिक कर देंगे वापस। तो देखिए यहाँ से जो लाइट जल रही थी वो हट चुकी है। इसे लगा देंगे तो ये लग जाएगी, लाइट जल रही है और ये हट जाएगी। तो इस तरीके से क्या होगा कि आप लिख सकते हैं। और अगर इसे लिख रहा हूँ एच टू ओ, ठीक, तो अब देखिए यहाँ पे एच टू ओ ऐसे लिखा है, हमें चाहिए नीचे, तो हमने इसको सेलेक्ट करा, यहाँ पे क्लिक कर दिया तो एच टू ओ नीचे हो गया। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जो सबस्क्रिप्ट है उसको यूज कर सकते हैं। फिर होता है सुपरस्क्रिप्ट। सुपरस्क्रिप्ट में हम लोग जो स्कूल कॉलेज में मैथ पढ़ते हैं उसमें होता है कि एक्स होता है, फिर स्क्वायर होता है, वाई क्यूब हो जाता है और फिर जेड की पावर फोर हो जाएगी ऐसा। तो अभी यहाँ पे पावर तो हो नहीं रही, ऊपर चढ़ नहीं रहा, नीचे है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे। देखिए मैंने सेलेक्ट करा, इसको मैंने क्लिक करा, ये कहाँ चला गया, ऊपर चला गया। इसको मैंने सेलेक्ट करा, इसको भी हम लोग क्या कर सकते हैं, ऊपर ले गए और ऐसे ही इसको भी ऊपर ले जाएंगे। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट करके आप उसको आ, कहने का मतलब है सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट में चेंज कर सकते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है यहाँ पे ये चेंज केस। चेंज केस क्या होता है, जैसे आप यहाँ पे एक पैराग्राफ, पूरा पैराग्राफ लिखा है। अब इसके अंदर आप चाहते हैं कि जो पहला लेटर है वो कैपिटल होना चाहिए, पर आपने ये तो गलत लिख दिया, हर जगह अब आपको चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे ये पैराग्राफ जो है सेल्फ हो गया एंड ये सब चीज़ जो लिखा हुआ है, तो ये आप चाहते हैं उसको कि कैपिटल लेटर में आए जो पहला वर्ड है। अब आपने पूरा जो है तो स्मॉल लेटर कैपिटल मिक्स करके लिखा है, तो आप क्या कर सकते हैं, उसको चेंज कर सकते हैं बिना कुछ डिलीट करे। तो आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे चेंज केस में क्लिक करेंगे। अब हम चाहते हैं कि जो पहला पूरा जो लेटर लिखे हैं यहाँ पे वो सब कैपिटल होना चाहिए, तो हमने क्या करा, अपर केस। देखिए पूरा हमें कैपिटल लेटर में चाहिए था, हमने यहाँ पे सीधे ऐसे ही कर लिया। और भी अगर आपको चेंज करना है तो आप क्या कर सकते हैं, लोअर केस, तो पूरा लोअर केस हो जाएगा। देखिए एक भी कैपिटल वर्ड नहीं मिलेगा। और आप चाहते हैं कि आप जो पहला वर्ड है वो क्या होना चाहिए, कैपिटल होना चाहिए, बाकी सारे स्मॉल होना चाहिए। तो मैंने ये क्लिक करा और कैपिटलाइज ईच वर्ड में कर दिया। देखिए तो अब जो हमारा टेक्स्ट लिखा उसमें क्या है कि जो पहला वर्ड है राइटिंग में देखिए डब्ल्यू कैपिटल में, डीलिंग है, सारा चीज़ जो लिखा हुआ है ये कैसा है, कैपिटल लेटर में है पहला वर्ड। तो इस तरीके से आप जो है तो यहाँ से चेंज केस में जाके कर सकते हैं। इसे टॉगल केस है, आपका जो पहला लेटर है वो स्मॉल में हो जाएगा, बाकी सारे कैपिटल में हो जाएंगे। तो ये सब आपको प्रैक्टिस करना है, नहीं बने तो आप कमेंट करके पूछेगा। हाँ, फिर आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है यहाँ पे हाईलाइट करने के लिए एक हाईलाइटर पेन होता है, आप देखे होंगे कहीं ऐसे कलरफुल होता है वो। तो हाईलाइटर पेन का यूज करने के लिए आप क्या करते हैं, ऐसे यहाँ पे क्लिक करेंगे और पहले सेलेक्ट करना है कुछ भी। आप, मैंने बताया था कि जब भी आप कोई Font में कुछ भी डिजाइन डालना चाहते हैं तो उससे पहले आपको सेलेक्ट करना है। तो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट करा, अब इसके अंदर जैसे ये मैंने हाईलाइट कर दिया। और ऐसे मैं चाहता हूँ ये जो लिखा है इस पर हाईलाइट होना चाहिए, तो मैंने सेलेक्ट करा और इसके अंदर ग्रीन कलर का हाईलाइट कर दिया। तो ये सब क्या होता है, आप आगे यूज़ करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये बहुत जगह यूज होता है। आपको कोई कोई लाइन जो है आपको ठीक लग रही है, आप उसको बाद में पढ़ना चाहते हैं तो आप सेलेक्ट करके उसको हाईलाइट कर देंगे, ताकि जिसके पास आप फाइल भेज रहे हैं तो वो समझ जाए कि ये कुछ मेन पॉइंट लिखे हुए हैं, इसको हमें पढ़ना ज़रूरी है। तो वो क्या करेंगे, उसको अच्छे से पढ़ेंगे। तो ये हो गया। फिर आगे आता है यहाँ पे टेक्स्ट कलर। तो टेक्स्ट का कलर कैसे चेंज होगा, जैसे यहाँ पे मैंने पैराग्राफ लिखा है, इसका मैं कलर चेंज करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं जाऊँगा और यहाँ से चेंज कलर में यहाँ पे इसको ग्रीन कर दूंगा। देखिए ग्रीन हो गया। और भी चाहूँ तो मैं इसको रेड कर सकता हूँ। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, टेक्स्ट का जो कलर है वो आप चेंज कर सकते हैं। ठीक, तो ये आपको Font समझ में आया होगा। क्लिपबोर्ड के अंदर हमारा ये फॉर्मेट पेंटर बचा हुआ था, हमने कोई फॉर्मेटिंग नहीं करे था। अब हम लोगों ने फॉर्मेटिंग कर लिया है, तो अब हम चाहते हैं कि उसका यूज करें। तो हम चाहते हैं इस तरीके जो हमने यहाँ पे बनाया इसी तरीके से डिजाइन हमें यूज करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, फॉर्मेट पेंटर में क्लिक करेंगे और ये यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। देखिए ये जैसे ही सेलेक्ट करके हम छोड़ेंगे तो ये चेंज हो गया। समझ में आया? अब मान लीजिए यहाँ पे ये जो पैराग्राफ लिखा है इसकी डिजाइन मैं चाहता हूँ कि इस पैराग्राफ में आ जाए, तो मैं क्या करूँगा, इसको पहले सेलेक्ट कर लूँगा, फिर यहाँ से फॉर्मेट पेंटर में क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं फॉर्मेट पेंटर में क्लिक करूँगा, देखिए यहाँ पे अब जो है तो मेरा जो कर्सर है उसमें एक ब्रश बन गया है और एक सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। तो मैं क्या करूँगा, ऐसे मैं सेलेक्ट कर दूंगा, देखिए यहाँ से यहाँ तक। तो सेम टू सेम उसकी जैसा यहाँ से उसका फॉर्मेटिंग जो है वो कॉपी कर लिया है। अब मैं चाहता हूँ कि जो यहाँ पे ये ये इसका डिज़ाइन पूरा कॉपी होके इसके अंदर आ जाए। तो देखिए यहाँ पे इसका Font है, हमने इसमें हाईलाइट करा, ये दोनों कॉपी हो जाएंगे। यहाँ पे फॉर्मेट पेंटर और ये मैंने सेलेक्ट कर, देखिए पूरा का पूरा इसके जैसा बन चुका है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, डिज़ाइन चेंज कर सकते हैं। डिज़ाइन चेंज कर सकते हैं मतलब यहाँ से आप फॉर्मेट जो फॉर्मेट पेंटर वाला ऑप्शन है इसका आप अच्छे से यूज कर पाएंगे। ठीक, तो वीडियो काफ़ी बड़ा हो रहा है तो हम लोग आगे बाकी चीज़ें देखने वाले हैं कि ये सारे जो ऑप्शन पैराग्राफ, स्टाइल और एडिटिंग वाला जो ऑप्शन है इसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। आपको इसको प्रैक्टिस करना है, ना बने तो आप हमें कमेंट करके या फिर WhatsApp Telegram में हमें मैसेज करके आप पूछ सकते हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक Share Subscribe जरूर करें। धन्यवाद।